Hello everyone, welcome to sakshichemclasses। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जिसका नाम है effective nuclear charge. और उस effective nuclear charge को निकालने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी screeningconstant की। तो आज हम सीखेंगे screeningconstant की कैलकुलेशन कैसे होती है। तो सबसे पहले चीज़ ये समझते हैं effective nuclear charge term कहाँ से आई है। हमारे पास क्या है, न्यूक्लियस है और उसके आसपास इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं। अब जो मान लीजिए हमने आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन की बात करी, न्यूक्लियस इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, बट क्योंकि बीच में इनर में इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, वो इस आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को या वैलेंस इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं। और इस रिपल्शन की वजह से जो न्यूक्लियस है वो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को फुल फोर्स के साथ अट्रैक्ट नहीं कर सकता। मतलब जितना nuclearcharge इस पे लगना चाहिए था इलेक्ट्रॉन पे वो नहीं लगता है, क्योंकि इनर में इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। इनर इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, न्यूक्लियस को शील्ड कर रहे हैं, और इसी को ही हम क्या कहते हैं, शील्डिंग, जो शील्डिंग इफेक्ट बोलते हैं। जो इनर इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस को क्या करते हैं, शील्ड करते हैं, जिसकी वजह से आउटर इलेक्ट्रॉन पे क्या है, न्यूक्लियस की जो अट्रैक्शन है, nuclearcharge है, वो डिक्रीज हो जाता है। अब हमें फाइंड आउट करना है कि किसी भी एटम के लिए जो nuclearcharge है वो कितना डिक्रीज हो रहा है। तो वो कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम screeningconstant की हेल्प से। इसके लिए हम निकालते हैं effective nuclear charge। देखिए effective nuclear charge क्या है, nuclearcharge minus screeningconstant। तो nuclearcharge यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास, जो एटॉमिक नंबर है, screeningconstant अभी हम देखेंगे निकालना कैसे है। तो इसके रूल्स हैं, वो रूल्स देखिए। सबसे पहले जिस भी एलिमेंट की आप बात कर रहे हैं उसका आपने क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेनी है और इस तरह से क्लब कर देना सबशेल्स को। कैसे, एस और पी को एक साथ रखो, डी और एफ को अलग-अलग रखना है। मतलब डी और एफ किसी के साथ क्लब नहीं होंगे, एस और पी एक दूसरे के साथ क्लब होके एक ही ग्रुप में आपने उसको डाल देना है। उसके बाद जिस इलेक्ट्रॉन को आपको बात की जाए उस इलेक्ट्रॉन पे आपने जो वैल्यू है वो नहीं देखनी है और उससे आप पर जो भी वैल्यू है वो नहीं देखनी है। सपोज आपको कोई बोले कि जो फोर पी इलेक्ट्रॉन है इस पे आप बताइए कि जो effective nuclear charge है वो कितना लगेगा, तो ये जो पी का एक इलेक्ट्रॉन है वो आप इग्नोर करोगे, उससे आगे जो भी इलेक्ट्रॉन्स है वो इग्नोर करोगे, उससे पीछे वाली वैल्यूज को आप कंसीडर करोगे। ठीक है। सेकंड हमारे पास आता है, कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर आपके पास एस और पी ऑर्बिटल में है, उसमें जो एन एच शेल है, एन मतलब जो मेन प्रिंसिपल शेल है आपके पास, जो मेन प्रिंसिपल शेल है वो शेल, तो एन शेल के लिए यहाँ पर वैल्यू क्या होगी, 0.35। एन माइनस वन, मान लीजिए हम बात कर रहे हैं फोर एस की या फोर पी की, तो फोर यहाँ पर क्या हो गई, एन एच शेल। इससे एन माइनस वन शेल कौन सी हो गई आपके पास, थ्री वाली। एन माइनस टू वाली कौन सी हो गई आपके पास, टू वाली, एंड सो ऑन। इसका मतलब कोई भी एस और पी ऑर्बिटल की आप बात कर रहे हो उसमें एन एच शेल में जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो 0.35 है, एन माइनस वन में 0.85 है, एन माइनस टू में जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो 1 है।
और अगर आप सिर्फ और सिर्फ वन एस इलेक्ट्रॉन के बारे में बात कर रहे हो तो वहां पर जो कंट्रीब्यूशन होता है वो 0.30 होता है। सपोज आपको कोई बोले हीलियम के जो एस इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन निकालो, मतलब उस टाइम पे screeningconstant निकालो, हीलियम होता है वन एस टू, तो इस केस में आपके पास सिर्फ वन इलेक्ट्रॉन रह गया और सिर्फ और सिर्फ इसमें वन एस ऑर्बिटल यूज हो रहा है, तो यहाँ पर 0.30 वैल्यू आप लेंगे। नेक्स्ट आपके पास है डी और एफ की अगर हम बात करते हैं, उस टाइम पे एन एच शेल का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो तो उसमें जो भी इलेक्ट्रॉन्स है उसको मल्टीप्लाई करेंगे 0.35 से, और उसके अलावा जो भी उसके लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होंगे n minus one, n minus two, जो भी आपके पास प्रेजेंट है उसको 1 से मल्टीप्लाई करेंगे। होपफुली आपको ये अभी तक टॉपिक समझ आ गया होगा। इसके जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, सो दैट आपको टॉपिक जो है वो क्लियर हो जाए।